हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो अपनी पिछली वीडियो में दोस्तों हमने प्रेपोजिशंस के प्रैक्टिस क्वेश्चंस किए थे और उसी के साथ हमारा इंग्लिश का JKSSB class 4 का सिलेबस हमने कंप्लीट किया था। जिन लोगों को अभी तक इंग्लिश के बारे में अभी पता नहीं है, इंग्लिश का क्लास फोर्थ का सिलेबस नहीं पढ़ा हुआ है, तो आप हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर JKSSB English class 4, वहाँ पर फुल इंग्लिश मैंने अपलोड करी हुई है, जो भी Jkssb में, अ, अ, रिकमेंडेड या मेंशन्ड है, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। उसी के साथ वहाँ पर आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी मिलेंगे। अब जो हमारे सिलेबस में बचे हुए हैं, हम जनरल अवेयरनेस का भी काफ़ी पार्ट कर चुके हैं, मैथ और Reasoning थोड़ा हमारा रही हुई है, तो हम कोशिश करेंगे कि जनवरी के जितने भी बचे खुचे दिन हैं इसमें हम अपना Reasoning, मैथ और जनरल अवेयरनेस सेक्शन को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है दोस्तों, फेब मंथ में हम 1000 क्वेश्चन सीरीज क्लास फोर्थ एग्जाम के लिए लाने वाले हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि आपको क्वेश्चंस वहीं से पूछे जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसलिए पढ़ने के बाद जब आपका सिलेबस जनवरी मंथ में कंप्लीट हो जाए उसके बाद उस सीरीज़ को ज़रूर अटैम्प्ट कीजिएगा। तो आइए आज की वीडियो बिना किसी देरी से स्टार्ट करते हैं। आपको याद होगा हम Reasoning का Venn diagram टॉपिक कर रहे थे, जिसमें हमने फर्स्ट पार्ट में 20 क्वेश्चंस किए थे। आज मैं नेक्स्ट 30 क्वेश्चंस लेकर आया हूँ। इस तरह आपके Venn diagram के टोटल 50 क्वेश्चंस हो जाएंगे और आपको ये full pdf भी हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगी, आप वहाँ से जाके pdf download कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, इसमें आपको जो तीन चीज़ें मेंशन्ड होंगी उसमें सिर्फ आपको रिलेशन बताना होता है बस, जो आप अपने Venn diagram ड्रा करके, अ, किसी करेक्ट आंसर, जो भी करेक्ट आंसर होता है उसको टिक करते हो। आइए ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। पहले देखिए क्या लिखा है, अनएजुकेटेड पीपल, अनएम्प्लॉयड और टीचर्स। सबसे पहले हम अनएजुकेटेड पीप-, अ, एजुकेटेड पीपल का ग्राफ, ये Venn diagram ड्रा करते हैं। ये आ गया एजुकेटेड पीपल, इसके बाद आ गया टीचर। दोस्तों आपको पता है एक टीचर एजुकेटेड ही होता है, तो टीचर तो सारे एजुकेटेड में ही आएंगे, लेकिन अनएम्प्लॉयड, अनएम्प्लॉयड दोस्तों एजुकेटेड भी हो, टीचर तो अनएम्प्लॉयड नहीं होता, वो टीचर एक नौकरी ही होती है, चाहे वो प्राइवेट में करे चाहे वो गवर्नमेंट में करे, टीचर एक नौकरी ही होती है। लेकिन अगर आप बोलो कि अनएम्प्लॉयड, कुछ एजुकेटेड पीपल भी अनएम्प्लॉयड होते हैं और कुछ जो अनएजुकेटेड होते हैं वो भी अनएम्प्लॉयड होते हैं। तो ये वाला ग्राफ आपको समझ आ गया होगा, ये एजुकेटेड पीपल आया, ये टीचर आया और ये अनएजुकेटेड आया। तो इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन फर्स्ट। दोस्तों इसका आपको, अ, जो pdf है वहाँ पे इसका आंसर गलत लिखा हुआ है, आपको याद रखना है इसका जो राइट आंसर है ट्वेंटी फर्स्ट का वो है ऑप्शन फर्स्ट, ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है insects, files, flies and dogs. अब देखिए इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स होते हैं कीड़े मकोड़े, जो फ्लाइज होती हैं दोस्तों, फ्लाइज मक्खी जिसको बोलते हैं हम, वो भी इंसेक्ट ही तो होती है, उड़ने वाली होती है पर वो भी इंसेक्ट ही तो होती है। पर डॉग्स अलग चीज़ है, डॉग्स अलग चीज़ है, लेकिन फ्लाइज जो होती हैं वो इंसेक्ट्स में ही तो आती है। तो इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन बी। ठीक है, आप देख रहे होंगे ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है, सिर्फ लॉजिक लगाना है, कोई इसमें टेक्निकल चीज़ नहीं है। नेक्स्ट है question number 23, athletes, football player and cricket player. देखिए दोस्तों आपको ये समझाता हूँ, फुटबॉल प्लेयर और, अ, क्रिकेट प्लेयर दोनों के दोनों एथलीट्स में ही, मतलब एथलीट्स भी हो सकते हैं, और फुटबॉल, कोई फुटबॉल प्लेयर हो वो क्रिकेट प्लेयर भी हो सकता है। जो जरूरी थोड़ा है जो फुटबॉल खेलेगा वो सिर्फ फुटबॉल ही खेलेगा, वो क्रिकेट कभी नहीं खेलेगा, ऐसा कभी नहीं होगा। कुछ एथलीट्स दोस्तों फुटबॉल भी खेलते हैं, कुछ एथलीट्स फुटबॉल भी खेलते हैं, और कुछ क्रिकेट, जो क्रिकेट खेलते हैं वो फुटबॉल भी खेलते हैं और एथलीट्स में भी अच्छे होते हैं। ये बात आपको समझ आई होगी। ये तीनों एक दूसरे से रिलेशन में है, क्योंकि आप ये नहीं कह सकते जो एथलीट, उम, होगा, जो एथलीट्स में होगा वो फुटबॉल खेलता ही नहीं होगा। आप कैसे कह सकते हो जो क्रिकेट खेलता होगा वो फुटबॉल खेलता ही नहीं होगा? ऐसा नहीं होता दोस्तों। इसलिए इसका आंसर जो है वो है option number two, which is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। लैंग्वेजेस जापानीज और जर्मन। ठीक है, आइए अब इसको देखते हैं। देखिए मेरी बात सुनिए, जापानीज और जर्मन है तो ये दोनों की दोनों लैंग्वेज, यह लैंग्वेज जापानीज और जर्मन है तो दोनों की दोनों लैंग्वेज, लेकिन दोनों अलग लैंग्वेज है, दोनों अलग अलग लैंग्वेज है, इसलिए इसका जो ग्राफ बनेगा वो ऐसा बनेगा। जो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन बी ट्वेंटी फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, religion, mosque and temple. Religion होता है धर्म, ठीक है, मॉस्क होता है, अ, मस्जिद और टेम्पल होता है मंदिर। देखिए चाहे मस्जिद हो चाहे मंदिर हो, दोनों धर्म के अंदर ही आती हैं। तो रिलीजन तो आया ये, रिलीजन तो आया ये, लेकिन मॉस्क अलग प्लेस होती है, मंदिर अलग प्लेस होती है। मॉस्क, अ, मुस्लिम्स के लिए वर्शिप की प्लेस होती है, टेम्पल्स हिंदूज के लिए वर्शिप की प्लेस होती है। तो ये दोनों फिजिकली अलग चीज़ हैं। ठीक है, तो इसका जो टेंपल। तो इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन थ्री। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को भी मूव करते हैं। कजन्स, नाइसिस, फीमेल्स। अब देखिए इस ध्यान से समझना, जो नाइसिस होती है दोस्तों, जिन्होंने मेरा ब्लड रिलेशन का टॉपिक देखा है, एक होते हैं नेफ्यूज, एक होते हैं नाइसिस। नाइसिस जो होती हैं भतीजी, भांजी, इस टाइप में, ये फीमेल के अंडर ही तो आती है ना, नाइसिस फीमेल ही तो होती हैं, लेकिन कजन्स, कजन्स फीमेल्स भी हो सकती हैं और फीमेल्स नहीं भी हो सकती हैं, या किसी की नाइस भी हो सकती है, नहीं भी हो सकती हैं। ठीक है, तो ये आया इसका राइट ऑप्शन कज़न, क्योंकि कुछ कजन्स फीमेल हो सकती हैं या नाइसिस भी हो सकती हैं, लेकिन कुछ ब्रदर भी होते हैं, कुछ लड़के भी होते हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन आएगा वो होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है athletes, sprinters and marathon runners. देखिए एथलीट्स तो आपको पता होगा, मैंने बताया अभी, आपको मुझे पता है आपको कंफ्यूजन होगा मैराथन रनर्स और स्प्रिंटर्स। देखिए दोस्तों स्प्रिंटर्स पता कौन होते हैं, लगा दो आप अगर five hundred, five hundred metre की रेस है, स्प्रिंटर्स वो आते हैं जो अपनी फुल रेस में, अपनी फुल कैपेसिटी या अपनी फुल रेस में ये 500 मीटर की दूरी कवर करते हैं फुल रेस पे, उनको बोलते हैं स्प्रिंटर्स। मैराथन रनर होते हैं जो बड़ी, जैसे कि 10 kilometre race, 20 kilometre race, 30 kilometre, 50 kilometre, इतनी बड़ी बड़ी रेसेस में भाग लेते हैं। तो चाहे स्प्रिंटर हो चाहे मैराथन रनर हो, वो आते तो एथलीट्स में ही हैं, होते तो वो भी एथलीट्स ही हैं, खिलाड़ी ही होते हैं, वो भी एथलीट्स ही होते हैं। और कुछ स्प्रिंटर्स मैराथन रनर भी होते हैं, ज़रूरी नहीं है जो थो-, 500 मीटर तेज़ दौड़ सकता है वो 10 किलोमीटर तक नहीं दौड़ सके। और कुछ मैराथन रनर स्प्रिंटर्स भी होते हैं, यानी कि स्प्रिंटर और मैराथन रनर ये दोनों एक दूसरे से रिलेशन में हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है लैंग्वेजेस इंग्लिश एंड कनाडा। ये हमने अभी पढ़ा, चाहे इंग्लिश लैंग्वेज हो चाहे कनाडा लैंग्वेज हो, ये दोनों लैंग्वेजेस में ही आती है। तो इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है रोज फ्लावर एंड लीव्स। तो देखिए फ्लावर में ही रोज आता है, क्योंकि रोज एक फूल ही तो होता है, रोज एक फ्लावर ही तो है, लेकिन पत्ते लीव्स अलग चीज़ आई, लीव्स अलग चीज़ आई। तो इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट है मिल्क, गोट एंड काउ। देखिए milk, goat, cow and hen, ठीक है, milk, goat, cow and hen. तो दोस्तों देखिए जो मिल्क होता है, मिल्क काऊ भी मिल्क देती है, गोट भी मिल्क देती है, लेकिन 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 जो हैन होती है दोस्तों, हैन दोनों से डिफरेंट होती है, वो अंडे देती है, वो मिल्क नहीं देती। इसलिए जो इसका राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन डी। ठीक है। Thirty first question, tigers, lions and animals. ये तो काफ़ी सिंपल होगा। देखिए एनिमल्स में ही टाइगर्स भी आते हैं और एनिमल्स में ही लायंस भी आते हैं, लेकिन लायन और टाइगर का कोई रिलेशन नहीं है। टाइगर अलग आता है, टाइगर अलग कैट होती है, लायन अलग कैट होती है। नेक्स्ट है प्रोफेसर्स, रिसर्चर्स एंड साइंटिस्ट। जो कुछ दोस्तों पहले मैं बताता हूँ, कुछ प्रोफेसर्स साइंटिस्ट भी हो सकते हैं, कुछ प्रोफेसर साइंटिस्ट भी हो सकते हैं और कुछ साइंटिस्ट प्रोफेसर भी हो सकते हैं। इसी तरह कुछ रिसर्चर्स वो साइंटिस्ट भी हो सकते हैं, प्रोफेसर्स भी हो सकते हैं। ये तीनों एक दूसरे रिलेशन में है ना। आप तो ना कह सकते कोई प्रोफेसर का वो साइंटिस्ट कभी बन ही नहीं सकता, वो रिसर्चर बन ही नहीं सकता। क्यों नहीं बन सकते? ये तीनों एक, एक दूसरे से रिलेशन में है। तो इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। थर्टी थर्ड क्वेश्चन है बुक्स, नॉवेल्स एंड डिक्शनरीज। देखिए आपको पता होगा जो नॉवेल्स होती हैं, नॉवेल्स और डिक्शनरीज, ये दोनों तो अलग अलग चीज़ें आती हैं। डिक्शनरी वर्ड मीनिंग के लिए आती है, नॉवेल्स अलग जो आर्टिकल आर्टिकल लिखे लिखे जाते हैं, नॉवेल्स अलग चीज़ आती है, डिक्शनरी अलग चीज़ आती है। लेकिन दोनों की दोनों होती तो बुक्स ही है ना, दोनों की दोनों बुक्स के अंडर ही तो आती है ना। तो इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा option fourth D. Next, herbivorous, tigers and animals, ये भी काफ़ी आसान है। देखिए एनिमल्स में, एनिमल्स में हर्बीवोरस भी आते हैं, एनिमल्स में हर्बीवोरस भी तो आते हैं। हर्बीवोरस बोलते हैं कि जो मांस वगैरह नहीं खाते हैं, जो सिर्फ पत्ते वगैरह खाते हैं, उसमें वो भी एनिमल्स में ही तो आते हैं। ठीक है, टाइगर्स भी एनिमल्स में आते हैं, लेकिन टाइगर्स हर्बीवोरस नहीं होते, टाइगर्स अलग होते हैं। ठीक है, टाइगर्स अलग होते हैं। तो ये बना इसका Venn diagram, यानी कि जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए। चलिए थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन पे मूव करते हैं। पॉलिटिशियंस, पोइट्स एंड वुमेन। देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर मैं पॉलिटिशियंस ड्रा करूं, ये पॉलिटिशियंस आया, कुछ पॉलिटिशियंस वुमेन भी होती हैं, कुछ औरतें भी पॉलिटिशियंस होती हैं, लेकिन पोइट्स, पोइट्स अलग आते हैं क्योंकि पोइट्स वुमेन नहीं हो सकते, पोइटेस वुमेन होती है, पोइट्स वुमेन नहीं होते। तो कुछ पोइट्स भी पॉलिटिशियन हो सकते हैं। तो पोइट्स का मैं इधर बना देता हूँ, ये पॉलिटिशियंस आए, ये वुमेन आई, ये पोइट आए, क्योंकि पोइट और वुमेन में को, कोई रिलेशन नहीं हो सकता। तो इसका राइट आंसर रहेगा वो होगा ऑप्शन डी।
Question number thirty six, sun moon and star. तो ये काफ़ी सिंपल है। देखिए स्टार के अंडर सन आता है, सन इज ए स्टार, लेकिन मून अलग है, मून इज ए सैटेलाइट। तो आंसर जो इसका राइट होगा वो होगा थर्टी सिक्स का ऑप्शन डी। थर्टी सेवन्थ आप देख सकते हैं, राइस वीट एंड ग्रेन। देखिए ग्रेन, अगर मैं बात करूं, जो राइस होता है, राइस वो गेहूं से तो वीट होती है, गेहूं, गेहूं से तो वो अलग होता है, गेहूं से तो वो अलग होता है, राइस का दाना अलग होता है, गेहूं का दाना अलग होता है, लेकिन होते तो दोनों के दोनों दाने हैं ना, होते तो दोनों के दोनों ग्रेन्स हैं, यानी कि ग्रेन्स के अंडर ही तो राइस भी आता है और ग्रेन्स के अंडर ही वीट्स ही, वीट्स, वीट भी आता है, लेकिन दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं, इसलिए जो इसका राइट आंसर रहेगा वो होगा ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट है स्कूल स्टूडेंट्स एंड मॉनिटर। देखिए दोस्तों, सबसे पहले अगर मॉनिटर्स की बात की जाए, हम जब स्कूल में पढ़ते थे स्टूडेंट्स में से ही मॉनिटर को चूज़ किया जाता ना, कोई स्टूडेंट में से ही मॉनिटर होता था, तो स्टूडेंट के अंडर ही मॉनिटर भी आएगा। ये तो पता चल गया आपको कि स्टूडेंट के अंदर से ही मॉनिटर भी आएगा। और स्टूडेंट और मॉनिटर ये कहाँ होते हैं? ये सब स्कूल में ही तो होते हैं, ये सब स्कूल में ही तो होते हैं दोस्तों। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन रहेगा, वो होगा ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है females, mothers and doctors. Mother जो होती हैं वो फीमेल ही होती हैं, सारी फीमेल, सारी मदर्स फीमेल ही तो होती हैं। लेकिन कुछ डॉक्टर्स की अगर मैं बात करूं, कुछ डॉक्टर्स फीमेल भी हो सकते हैं, कुछ डॉक्टर्स मदर भी हो सकते हैं, कुछ डॉक्टर्स फीमेल भी हो सकते हैं, मदर्स भी हो सकते हैं, और कुछ नहीं भी होते हैं। तो ये रहा इसका राइट Venn diagram, यानी कि option third is correct. Question number forty है, degree students, BA students and BSc students. चाहे दोस्तों अगर आपको पता होगा, चाहे बीएससी स्टूडेंट्स हो या चाहे बीए स्टूडेंट हो, दोस्तों डिग्री दोनों के पास होती है, दोनों डिग्री स्टूडेंट्स के अंडर ही तो आते हैं। ट्वेल्थ तक होता है डिप्लोमा होल्डर्स, ये पता होगा ट्वेल्थ तक डिप्लोमा होल्डर्स आते हैं, लेकिन जब ग्रेजुएट हो जाता है एक कोई, कोई भी स्टूडेंट, वो डिग्री होल्डर्स के अंडर आता है। तो डिग्री, डिग्री के अंडर, डिग्री स्टूडेंट्स के अंडर ही बीए स्टूडेंट्स भी आएंगे और बीएससी स्टूडेंट्स भी आएंगे, लेकिन ये दोनों एक दूसरे से अलग-अलग होंगे क्योंकि दोनों का प्रोफेशन, दोनों की जो, जो इनका स्टडी पैटर्न है वो दोनों का अलग-अलग है, दोनों की क्लासेस सब कुछ अलग है, इसलिए ऑप्शन बी इज करेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
Question 41, liquids, metals and gases. तो मेटल्स जो होते हैं दोस्तों, मेटल्स, मेटल्स होते हैं सॉलिड्स, लिक्विड्स अलग चीज़ आती है, गैसेस अलग चीज़ आती है, यानी कि ये तीनों एक दूसरे से किसी रिलेशन में नहीं है। Option A is the correct answer. Next question है प्रोफेसर्स, डॉक्टर्स और मैन। अगर आप ध्यान से करो इसको तो कुछ, अ, मैं बोलूँ प्रोफेसर्स जो होते हैं वो डॉक्टर्स भी होते हैं, होते हैं ना, कुछ प्रोफेसर्स डॉक्टर्स भी होते हैं, और कुछ जो डॉक्टर्स होते हैं और प्रोफेसर्स होते हैं वो मैन भी होते हैं, कुछ नहीं भी होते हैं। कुछ मैन प्रोफेसर भी होते हैं, कुछ मैन डॉक्टर भी होते हैं, कुछ प्रोफेसर डॉक्टर भी होते हैं। जरूरी नहीं जो कॉलेज में, स्कूल में पढ़ा रहा है, कॉलेज में पढ़ा रहा है वो डॉक्टर नहीं होगा, हो सकता है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा, राइट ऑप्शन रहेगा, वो होगा ऑप्शन डी, क्योंकि तीनों एक दूसरे से रिलेशन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है profit, profit, dividend and bonus. देखिए दोस्तों, प्रॉफिट, डिविडेंड एंड बोनस, तो पढ़ के आपको पता चल रहा होगा। देखो बोनस और डिविडेंड ये दोनों तो अलग-अलग बातें होती हैं, बोनस और डिविडेंड तो अलग-अलग बातें होती हैं ना, लेकिन, लेकिन, लेकिन ये दोनों आती तो दोस्तों दोनों प्रॉफिट के अंडर ही तो है। प्रॉफिट, बोनस भी एक टाइप का प्रॉफिट होता है, डिविडेंड भी एक टाइप का प्रॉफिट होता है, आती तो दोनों प्रॉफिट के अंडर है, लेकिन बोनस और डिविडेंड एक दूसरे से अलग-अलग होती है। ठीक है, तो जो इसका राइट ऑप्शन रहेगा, आंसर रहेगा, वो होगा ऑप्शन सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैन, वुमेन, प्रेग्नेंट वुमेन। तो प्रेग्नेंट वुमेन जो होती है दोस्तों वो आती तो वुमेन के अंडर ही है, लेकिन मैन अलग होते हैं, मैन अलग क्लास है मैन। तो जो इसका राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन थर्ड। तो आप देख सकते होंगे कि इतना कुछ खास, ये इतना टफ नहीं होता ये वाला, अ, Venn diagram, क्योंकि बिल्कुल इलॉजिकल बेसिस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, some of the cricket players are tennis players. आपको इस टाइप में शायद पूछा जा सकता है। ये बोलता है कुछ क्रिकेट प्लेयर्स टेनिस प्लेयर्स हैं, some tennis players are hockey players, कुछ टेनिस, टेनिस प्लेयर हॉकी प्लेयर्स हैं। No cricket player is a hockey player, एक भी क्रिकेट प्लेयर हॉकी प्लेयर नहीं है, यानी कि इनका कोई रिलेशन नहीं है। Which one of the following diagram represent the above statement. तो इनमें से कौन सी डायग्राम जो अबव स्टेटमेंट को रिप्रेजेंट करती है? आप जैसे मैंने डायग्राम बनाई, आप इस डायग्राम से देख सकते हैं। जो इसका राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन 2। जैसे मैं, जैसे उन्होंने बोला था मैंने वैसे ही डायग्राम बनाई। आपको ऐसे बेसिस पे पूछे जा सकते हैं दोस्तों क्लास फोर्थ में। अगर क्लास 4 अपना लेवल एग्जाम का Jkssb एक लेवल अप करता है तो, नहीं तो जो मैंने अभी तक क्वेश्चन बताए वैसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैक्सिमम।
नेक्स्ट है पिजियंस, बर्ड्स एंड डॉग्स। तो कबूतर यानी कि पिजियंस वो होते तो बर्ड्स ही हैं, होते तो बर्ड्स ही हैं, लेकिन डॉग्स अलग क्लास अलग स्पीशीज आती हैं, डॉग्स अलग होते हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा option first, option A is the right answer. Next है ट्री, प्लांट एंड हाउस। तो देखिए जो एक मैं बोलूँ प्लांट होता है, जो ट्री या प्लांट, जो एक छोटा सा प्लांट होता है, छोटा ट्री होता है बहुत बड़ा, चाहे ट्री हो चाहे प्लांट हो, प्लांट जब छोटा होता है तब वो प्लांट कहलाता है, जब वो बड़ा हो जाता है बहुत बड़ा तब वो ट्री कहलाता है। यानी कि प्लांट्स तो ट्री में ही आते हैं, प्लांट तो बड़ा होकर ट्री ही बनता है, तो प्लांट्स तो ट्री में ही आए। लेकिन हाउस, हाउस जो है वो प्लांट से भी अलग है, वो ट्री से भी अलग है। तो इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं फोर्टी एट्थ पे। ये क्वेश्चन हम पहले का कर चुके हैं, शायद से रिपीट हो चुका है दोस्तों। Milk cow goat, cow, milk goat cow and hen. तो जैसे मैं कि मैंने आपको बताया था, मिल्क जो है ये गोट भी मिल्क देती है और काउ भी मिल्क देती है, लेकिन हैन, हैन अंडे देती है, हैन अलग चीज़ आई। तो जो इसका राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट है birds, crows and eagles. Birds में ही तो दोस्तों क्रो भी आते हैं और ईगल्स भी आती हैं। ईगल चाहे ईगल और क्रो दोनों की दोनों बर्ड्स ही होती हैं, लेकिन एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं ईगल और क्रो, तभी ये अलग-अलग आते हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको ये समझ आया होगा, आपको ये पता चल रहा होगा। तो जो इसका राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन फर्स्ट। Venn diagram का लास्ट क्वेश्चन है tables, chairs and furnitures. Tables, chairs and furnitures. तो दोस्तों फर्नीचर में ही टेबल भी आते हैं, फर्नीचर में ही चेयर भी आती है। ये दोनों एक दूसरे से बेशक अलग-अलग हैं, टेबल और चेयर, लेकिन ये दोनों फर्नीचर में ही आती है, इसलिए जो इसका राइट ऑप्शन रहेगा वो होगा ऑप्शन सेकंड। तो ये थे हमारे दोस्तों 50 क्वेश्चंस Venn diagram के। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको ये समझ आ गए होंगे। इस पीडीएफ के एंड में आपको इनके सभी के आंसर्स भी मेंशन्ड होंगे, तो आप आंसर्स भी देख सकते हैं। ये full pdf मैं हमारे Telegram Channel पर अपलोड कर दूंगा। अगर क्लास 4 अपना लेवल इंक्रीज़ नहीं करेगा तो इसी टाइप के क्वेश्चंस आएंगे और ये 50 क्वेश्चंस में ही दोस्तों आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप ये 50 क्वेश्चंस ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि मैक्सिमम चांसेस है क्लास 4 में इसी बेस पर Venn diagram पर क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो इस तरह हमारा Venn diagram topic भी कंप्लीट होता है दोस्तों। नेक्स्ट टॉपिक हम एनालॉगी या कोई और जो टॉपिक जो आसान लगे शुरू में, या हम कोई भी एक टॉपिक चूज़ करके आपके लिए लेकर आएंगे। ज़्यादा टॉपिक नहीं बचे हैं Reasoning के, Reasoning भी जल्दी, इस हफ्ते Reasoning जल्दी हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में Reasoning के एक न्यू टॉपिक के साथ।